नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। NCP नेता Nawab Malik और NCB के Zonal Director sameer wankhede के बीच जो जंग लगातार जारी है, अब उसका फैसला Bombay High Court करेगी कि जीत किसकी होगी और हार किसकी होगी। लेकिन आपको बता दें, जो मानहानि का केस Nawab Malik पर आ, sameer wankhede के पिता ज्ञानदेव वानखेड़े ने दर्ज कराया था, उस पूरे मामले में सुनवाई Bombay High Court में हुई थी। तमाम जो दस्तावेज थे, जो सर्टिफिकेट थे, वो Nawab Malik से मांगे गए थे कि आखिर किन सबूतों के आधार पर वो sameer wankhede और उनके परिवार पर ये आरोप लगा रहे हैं। आपको बता दें, Nawab Malik ने एक हलफनामा Bombay High Court में जारी किया था, जिसमें उन्होंने आ, sameer wankhede का जो स्कूल एंट्री सर्टिफिकेट है वो और साथ ही आ, जो primary school certificate, leaving certificate है वो उस हलफनामे में उन्होंने जोड़ा था। और Bombay High Court ने अब तमाम दस्तावेजों को रिकॉर्ड में ले लिया है। वहीं ज्ञानदेव वानखेड़े के वकील की ओर से भी तमाम जो सर्टिफिकेट हैं, तमाम जो सबूत हैं कि आ, sameer wankhede पर Nawab Malik जो आरोप लगा रहे हैं वो झूठे हैं, ये साबित करने के लिए उन्होंने sameer wankhede का जो जाति प्रमाण पत्र है, जो आ, उनका कास्ट सर्टिफिकेट है, इसके अलावा जो हाई स्कूल का लिविंग सर्टिफिकेट है, वो तमाम डॉक्यूमेंट जो है वो Bombay High Court में सौंपे गए हैं। और फिलहाल आपको बता दें, Bombay High Court ने उन तमाम दस्तावेजों को रिकॉर्ड में ले लिया है और उसके बाद ये भी आदेश दे दिया गया है कि 22 नवंबर को शाम साढ़े पांच बजे Bombay High Court इस पूरे मामले पर फैसला सुनाएगा। क्या Nawab Malik के ये आरोप झूठे साबित होंगे, ये सवाल बना हुआ है। और अगर ऐसा होता है तो NCP के नेता और uddhav thackeray सरकार में अल्पसंख्यक मंत्री Nawab Malik की मुश्किलें काफी ज्यादा बढ़ सकती हैं, क्योंकि एससी एसटी एक्ट के तहत उन पर बड़ा एक्शन लिया जाएगा जाहिर तौर पर। और लगातार sameer wankhede जो कि NCB के अधिकारी हैं, उनके परिवार को जिस तरीके से Nawab Malik ने इस पूरे मामले में घसीटा है, उन पर तमाम बेबुनियाद आरोप लगाए गए हैं, तमाम आपत्तिजनक टिप्पणियां उनकी पत्नी Kranti redkar, उनकी बहन यास्मीन पर की गई हैं। उन तमाम चीजों को लेकर ज्ञानदेव वानखेड़े जो कि sameer wankhede के पिता हैं, जिन्हें Nawab Malik बार बार दाऊद वानखेड़े करार दे रहे हैं, उन्होंने Bombay High Court का दरवाजा खटखटाया था। और आपको बता दें, Nawab Malik पर एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का मानहानि का केस दर्ज किया था, यानी ये हर्जाना Nawab Malik दें, क्योंकि Nawab Malik की ओर से उनके परिवार को बदनाम किया गया है। जिसके बाद इस पूरे मामले पर Bombay High Court में सुनवाई हुई। वो तमाम सर्टिफिकेट Bombay High Court ने देखे और उसके बाद ये जरूर उनकी तरफ से कहा गया था कि जो सर्टिफिकेट है, जो बर्थ सर्टिफिकेट है, Nawab Malik जिसको लेकर ये दावा कर रहे हैं कि दरअसल sameer wankhede के पिता ने मुस्लिम महिला से शादी की और अपना धर्म परिवर्तन कर लिया। और Nawab Malik ये भी आरोप लगा रहे हैं कि sameer wankhede का परिवार काफी वक्त तक मुस्लिम रहा, लेकिन उसके बाद सरकारी नौकरी हासिल करने के लिए यूपीएससी का एग्जाम क्रैक करने के बाद उसमें आरक्षण पाने के लिए ये तमाम फर्जीवाड़ा जो है वो sameer wankhede के परिवार की ओर से किया गया। लेकिन इस पर sameer wankhede का परिवार लगातार सफाई दे रहा है, पलटवार उनकी तरफ से किया गया है। उन्होंने कहा है कि सच्चाई की जीत होगी और इस सिलसिले में वो Bombay High Court का दरवाजा खटखटाएंगे, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ कानूनी लड़ाई से ही तय हो सकता है कि आखिर सच क्या है, झूठ क्या है। इसलिए Bombay High Court में इस पूरे मामले पर फिलहाल सुनवाई हो रही है, जहां Nawab Malik को साफ तौर पर जवाब देना होगा कि आखिर क्यों इस तरीके से ये आरोप किस आधार पर लगाए गए हैं, क्योंकि वो एक मंत्री हैं, वो एक विधायक हैं, सरकार में बैठे हुए हैं, तो ऐसे में ये आरोप कितने पुख्ता हैं ये उन्हें जवाब देना होगा। फिलहाल ऐसा कोई जवाब उनकी तरफ से नहीं दिया गया है। लेकिन आपको बता दें, Nawab Malik के इन तमाम जो आरोप वो न सिर्फ Bombay High Court में ये हलफनामा उन्होंने दायर किया, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस बाकायदा की गई, तमाम आरोप लगाए गए कि ये प्राइमरी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है जिसमें उनका नाम आ, समीर दाऊद वानखेड़े लिखा हुआ है, ये कहा गया वो मुस्लिम धर्म से हैं, वो भी उसमें लिखा गया। लेकिन उस पर sameer wankhede की ओर से सफाई दी गई। उन्होंने कोर्ट में अपना बर्थ सर्टिफिकेट पेश किया है जिसमें उनका नाम समीर ज्ञानदेव वानखेड़े लिखा हुआ है और sameer wankhede ने ये कहा है कि उनकी मां मुस्लिम थी, इसलिए स्कूल में जब दाखिला उन्होंने लिया, शुरुआती स्कूल के दिन थे, तो उन्होंने अपने बेटे का धर्म मुस्लिम लिखवाया था। लेकिन बाद में प्राइमरी के बाद उनके पिता ने तहसील ऑफिस से लेकर बीएमसी तक इसका सुधार करवाया, जिसके डॉक्यूमेंट वानखेड़े को कोर्ट में दिए हैं उन्होंने और कोर्ट को ये जानकारी दी है कि किस तरीके से ये बदलाव हुआ। दरअसल शुरू से ही इन तमाम आरोपों पर sameer wankhede के परिवार, उनकी पत्नी, उनके पिता, उनकी बहन की ओर से सफाई पेश की गई है। तमाम सबूत भी रखे गए हैं कि किस तरीके से Nawab Malik ये झूठे बेबुनियाद आरोप लगा रहे हैं। जो जहीदा वानखेड़े हैं, यानी sameer wankhede की मां, वो मुस्लिम थी, लेकिन शादी के बाद जहीदा वानखेड़े ने ही धर्म परिवर्तन किया, ना कि उनके पिता ज्ञानदेव वानखेड़े ने। ये भी sameer wankhede की ओर से कहा गया है और उन्होंने ये साफ तौर पर कहा है कि दरअसल वो उस वक्त खुद नाबालिग थे और उन्हें इतनी जानकारी नहीं थी कि आखिर डॉक्यूमेंट में क्या लिखा गया है। जब उन्होंने स्कूल में एंट्री की तो ऐसे में ये जो डॉक्यूमेंट हैं, जो सर्टिफिकेट हैं, जो प्राइमरी सर्टिफिकेट दिखा रहे हैं Nawab Malik, वो किसी भी सूरत में मान्य नहीं है। और ये हर कोई जानता है कि जो टेंथ का सर्टिफिकेट होता है, जो टेंथ की मार्कशीट होती है, वही मान्य होती है। तो ऐसे में Nawab Malik ये डॉक्यूमेंट शेयर कर आखिर कैसे दावा कर सकते हैं कि sameer wankhede मुस्लिम हैं। तो ये सफाई उनकी तरफ से भी दी गई है कि बाद में तमाम डॉक्यूमेंट में सुधार करवाया गया और यहाँ तक कि जो sameer wankhede की माँ हैं जहीदा, उनका भी आपको बता दें ड्राइविंग लाइसेंस सामने आया था जिसमें उन्होंने उसमें लिखा हुआ था जहीदा डी वानखेड़े, यानी ध्यानदेव वानखेड़े, जिसे हिंदी में ज्ञानदेव कहते हैं। और इसका मतलब Nawab Malik अपने ही तरीके से दाऊद निकाल रहे हैं और ये तमाम आरोप sameer wankhede और उनके परिवार पर लगाए जा रहे हैं। इस पूरे मामले में sameer wankhede पर निजी अटैक किए गए हैं, निजी हमले किए गए हैं, उनके परिवार को घसीटा गया है और यही फिलहाल Nawab Malik के लिए बड़ी मुश्किलें बन चुका है। Bombay High Court अब 22 नवंबर को इस पूरे मामले में शाम साढ़े पांच बजे फैसला सुनाएगी और क्या Nawab Malik को मंत्री पद से हाथ धोना पड़ेगा, ये आने वाले वक्त में Bombay High Court जो फैसला सुनाएगी उसमें देखना होगा। लेकिन अभी तक की जो जिरह Bombay High Court में चली है, जो अभी तक टिप्पणियां की गई हैं, उसमें ये साफ है कि Nawab Malik की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं, क्योंकि ये आरोप उन्होंने जिस आधार पर लगाए हैं वो आधार ही आ, उनके पास मजबूत नहीं है, यानी झूठे और मनगढ़ंत आरोप Nawab Malik ने एक तरीके से मढ़े हैं। ये साफ तौर पर जनता भी कह रही है कि NCB के अधिकारी sameer wankhede, चूंकि आर्यन खान क्रूज ड्रग मामले में छानबीन उन्होंने की, चूंकि इस पूरे ड्रग नेक्सस को वो पर्दाफाश कर रहे हैं, इसलिए Nawab Malik इतने ज्यादा बौखलाए हुए हैं, चूंकि आज अब समीर खान यानी उनके दामाद पर दोबारा आ सकती है, उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, इसलिए Nawab Malik इतने झटपटाए हुए हैं, इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं। लेकिन यहाँ सवाल एक ये भी उठता है कि आखिर Nawab Malik ने आते आते इतनी देर क्यों कर दी। समीर खान जो कि Nawab Malik के दामाद हैं, उन पर जो एक्शन लिया गया था वो ड्रग केस में जनवरी में लिया गया था। आठ महीने तक तकरीबन वो जेल में रहे, लेकिन उसके बाद वो जमानत पर बाहर आए। तब तक Nawab Malik ने sameer wankhede को लेकर ऐसा कोई खुलासा नहीं किया, ऐसे कोई आरोप नहीं लगाए, तब उन्होंने कोई सर्टिफिकेट उनके बारे में जारी नहीं किया। तो अब Nawab Malik आखिर कहां से ये सर्टिफिकेट निकाल रहे हैं, किस तरीके से ये सर्टिफिकेट निकालकर उन्हें मुस्लिम साबित करने पर लगे हुए हैं, तो ये तमाम सवाल हैं जो Nawab Malik से लगातार पूछे जा रहे हैं। और उस uddhav thackeray सरकार से भी, मुख्यमंत्री uddhav thackeray से लेकर शरद पवार से भी कि आखिर इनका बचाव क्यों किया जा रहा है। क्या ड्रग माफियाओं को संरक्षण देने के लिए इनका बचाव किया जा रहा है या उनके दामाद को ही बचाने के लिए पूरी ठाकरे सरकार Nawab Malik के पीछे डटकर खड़ी हुई है। ये तमाम सवाल हैं जो फिलहाल उनसे पूछे जा रहे हैं, लेकिन अब कोर्ट में ही ये तय हो पाएगा कि आखिर sameer wankhede पर लगाए गए ये आरोप कितने सच हैं, कितने झूठ हैं। लेकिन परिवार ये दावा कर रहा है कि उन्हें न्याय जरूर मिलेगा, जो आरोप उन पर लगाए हैं वो जरूर एक दिन सामने आएगा कि ये सच हैं या झूठ हैं, क्योंकि मनगढ़ंत आरोप लगाए गए हैं। परिवार लगातार ये सफाई पेश कर रहा है। फिलहाल आपको बता दें तमाम जो 25 से ज्यादा डॉक्यूमेंट हैं जो sameer wankhede और उनके परिवार की ओर से कोर्ट में सौंपे गए हैं, जिसमें आधार कार्ड है, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस से लेकर तमाम बर्थ सर्टिफिकेट और यहां तक कि जो स्कूल सर्टिफिकेट है, टेंथ या ट्वेल्थ की मार्कशीट हो, वो तमाम डॉक्यूमेंट जिसमें जिसमें साफ तौर पर लिखा है समीर ज्ञानदेव वानखेड़े। तो ऐसे में अब Nawab Malik कैसे साबित कर पाएंगे कि sameer wankhede मुस्लिम हैं, ये आने वाले वक्त में देखना होगा। Nawab Malik की मुश्किलें कितनी ज्यादा बढ़ती हैं और Nawab Malik को क्या मंत्री पद से भी हाथ धोना पड़ता है, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।